नमस्कार दोस्तों आज हम बात करेंगे डालर के मुकाबले रुपया क्यों गिर रहा है रुपय की तुलना डालर से ही क्यों की जाती है रुपय में गिरावाट का क्या असर होता है जी हां रुपय में गिरावाट का क्या अर्थ है रुपय की तुलना डालर से ही क्यों क्या अ दोलर के मुकाबले रुपय क्यों गिर रहा रुपह में गिरावट का क्या असर होता है। डॉलर के मुकाबले रुपय के गिरने की बात सुनते होगी कुछ ही समय पुरू रुपय में भारी गिरावट आये थी और वह रुड़क कर 77.72 प्रत्री डॉलर के रिकार्ट निचले स्थर पर आ गया था इससे खलबली मच गई थी आपके मन में भी आता होगा आकिर यह रु से अन तक देखते रही है तो आई शुरू करते हैं रुपया क्या है दोस्तों सबसे पहले यह जान लेते हैं कि रुपया क्या होता है आपको बता दे कि रुपया जिसे अंग्रेजी में रुपी पुकारा जाता है इंडिन करेंसी यानि भारती मुद्रा का प्रतलित नाम है आपको बताते कि भारत के अलाम पड़ोसी देश पाकिस्तान, नेपाल, इंडोनेसिया, माल्दी, मारिशा, स्रिलंका, आदी देशों के मुद्रा भी रुपया है इसके अफगानिस्तान तिब्बत आदी के पूरु मुद्रा भी रुपया ही थी विद्यसी मुद्रा भंडार क्या है भरती मुद्रा भंडार कितना है रुपया सब्द का इस्तमाल सबसे पहले किस ने किया था मित्रो लगे हाथ आपको बता दे कि रुपया सब्द का इस्तमाल सबसे कहां और किस ने किया था दोस्तों इस सब्द का इस्तिमाल सबसे पहले शेरसा सूरी ने भारत में 1540 से 1545 की बीच अपने सासन काल के दोरान किया था अलबत्ता उन्होंने जो रुपया चलाया वह एक चांदी का सिक्का था उनके दोरा चलाया गए इस सिक्के का भार करीब 178 ग्रेन यानी की 11.53 ग्रा अब आपको बताते हैं कि रुपयों में गिरावट का क्या आर्थ है दरसल जब रुपयों की किमत डालर के सापेक्च कम हो जाती है तो इसी रुपयों में गिरावट पुकारा जाता है इसका सीधा सा अर्थ यह होता है कि डालर के मुकाबले आपको अधिक रुपया चुका ब्रुबार कर रहें अमेरिका के पास 74,000 रुपए हैं और हमारे पास 1000 डालर है डालर का भाव 74 रुपए है तो इसका रिख्या है कि दोनों के पास बराबर रिक्म है ऐसे में यदि हमें अमेरिका में कोई चीज मांगनी है तो हमें अधिक खर्च करना होगा या आप भी जानते होंगे कि हमारे यहां से आयात अधिक होता है और निजात कम होता है ऐसी इस्तिति में भारती रिजर बैंक यानि आर्वियाई अपने भंडार एवं विदेश से डालर खरीद कर बाजार में इसकी आपूर्टेश निश्चित करता है रु रुपय के अस्तर को नापने के लिए डालर ही बेंचमार क्यों किसी अन देश की मुद्रा से इसकी तुलना क्यों नहीं होती है तो दोस्तों इसकी वज़ाए यह हैं कि अमेरिकी डालर को वर्ड करेंसी यानि कि बैसिक मुद्रा का दरजह हासिल है अधिकांस देश अपने नायात के बिल डालर में ही चुका थे अंतर राश्टी बैंकों में डालर की विजिसी मुद्राओं की तुलना में हिस्षिदारी 64 परसट अधिक है 85 परसट से भी अधिक अंतर राश्टी व्यापार में जिसमें कच्छा तेल भी सामिलाएं अमेरिकी डालर सुमार है इसके अर्थिक हालात से प्रभाईत होता है तो कभी सियासी हालात से रुपए की किमत पूरी तरह मांग एवं पूर्ती पर तो निर्भा करती ही है इसके अतरिक आयात एवं निर्यात का भी प्रभाव इस पर पड़ता है रुपए में इन दिनों देखे जाने वाली गिरावट की बात करें तो रूस युक्रेयन युद्ध का एक महत्रपुड कारक है रूस चुकि दुनिया का सबसे दूसरा सबसे बड़ा कच्छा तेल निर्यातक देश है ऐसे में निश्ची दूर्प से आपूर्ती बाधित होने से कीमतों में तेजी आई है वजह है कि अमेरिका एवं बांड मार्केट से पैसा निकाल रहा है यह तो आप जानते ही है कि बांगल देस के पास विसे मंध्रा का भंडार होता है जिसमने वह लेंदन करता है विस देश की मंद्रा का भंडार का कम होगा और इसकी मांग अधिक होगी तो निशीत रुपए उसकी कीमत बढ़ेगी डालर के मुकाबले में रुपए में गिरावट का क्या असर होता है अब आपके मस्तिक में है सावाल आवस से आ रहा होगा कि आखिर रुपए की गिरती कीमत का क्या असर होगा तो दोस्तों आपको बतादे कि से देश से बाहर आने वाला सामान महा हो जाएगा जैसे क्रूड अधिक रुपया मांगना के लिए चुका नहोंगा भारत इसके बड़ी संख्या में दूसरे देश्व से भी सामान आयाद करता है जिस वस्तों कि मांग अधिक होती है उसका मुल्य अधिक होता है क्या रुपय का गिरना हमेशा नुकसान दायक होता है मित्रों ऐसे में गिरावट हमेशा नुकसान दायक नहीं होती इसकी कई पक्च को लाब भी होता है जैसे भारत के सामान एवं सेवाओं का निर्याद करने वाले लोगों को इससे लाब होगा आपको बता दे कि भारत से बहुत से चीजें विदेश को निर्यात की जाते जैसे चाय काफी कलपुजे चावल मसाले सी प्रड़क्ट मीट आधी रुपए में कमजोरी से इन लोगों को निशीद रूप से लाव होगा यहां दिक्कत यह है कि भारत का निर्यात उसके आयात के पेच्छा काफी क है हमारा व्यापार घाटा घटने के स्थान पर करीप 33 परसेंट और बढ़ा है एक रिपोर्ट बताती है कि वित्वर्स 2022 देश में हमारे देश भारत का करेंट अकाउंट डेफिसिट बढ़ने की असंका है रुपए में गिरावा ट्रेजर बैंक के लिए कैसी मुश्किल ख अगातार उच्छाल भर रही हैं रुपोगा गिरता अस्तर हरेक के लिए चिंता की बात है सबसेदिक चिंता में इस वक्त भारती रिजर बैंक क्याने की आर्बियाई है पहले चीज तो यहां कि यह ब्याजदर बढ़ाकर महनाई पर काउपाने की जो कोसिस करता है इससे उ जिटका लगता है दूसरी मुद्रा में गिरावट पर जिंतरर के लिए उसे विदेशी मुद्रा बाजार में रुपया खरित पर इस पर काबू पाने के लिए जून में मानिटरी पालिसी की समिक्षक कर फिर से विजदर्य बढ़ाता है तो देश में पूजी की लागत पुरा असर पढ़ने की असंका है